Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को चिपको आंदोलन अथवा chipko movement के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो देखिए। चलिए शुरू करते हैं। पहले जानते हैं कि चिपको आंदोलन के संस्थापक कौन थे। तो चिपको आंदोलन की शुरुआत चंडी प्रसाद भट्ट और गौरा देवी ने की थी। चंडी प्रसाद भट्ट और गौरा देवी। इसके बाद भारत के प्रसिद्ध सुंदरलाल बहुगुणा ने इसे अपने नेतृत्व में आगे बढ़ाया। सुंदरलाल बहुगुणा, इन्होंने अपने नेतृत्व में इसको आगे बढ़ाया। यहीं पर बता दें कि सुंदरलाल बहुगुणा को वृक्ष मित्र के नाम से भी जाना जाता है। अनेक कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में ये प्रश्न पूछा जाता है, तो इसीलिए मैंने बता दिया कि सुंदरलाल बहुगुणा को वृक्ष मित्र के नाम से भी जाना जाता है और गौरा देवी को चिपको विमन के नाम से भी जानते हैं। गौरा देवी को चिपको विमन के नाम से जाना जाता है। चलिए अब जानते हैं कि उस वक्त इस आंदोलन में क्या हुआ था। तो इस आंदोलन में पेड़ों को काटने से बचाने के लिए गांव के लोग पेड़ से चिपक जाते थे, यानी पेड़ों को ना काटा जाए इसके लिए क्या करते थे कि गांव के लोग पेड़ों से चिपक जाते थे। इसी वजह से इसका नाम चिपको आंदोलन पड़ा। लोग पेड़ों से चिपक कर इसकी रक्षा करते थे ताकि पेड़ों को काटा न जाए, उनको बचाया जा सके। चलिए अब जानते हैं कि यह आंदोलन कब और कहाँ से शुरू हुआ था। तो यह आंदोलन हिमालय की ऊंची पर्वत श्रृंखला में गढ़वाल मंडल के चमोली जिले के रेनी नामक गांव में पहली बार शुरू हुआ। हिमालय की ऊंची पर्वत श्रृंखला में गढ़वाल मंडल के चमोली जिले के रेनी नामक गांव में शुरू हुआ था। याद रखेंगे आप लोग। बता दें कि गढ़वाल भारत के उत्तराखंड राज्य का प्रमुख क्षेत्र है। पहले यह उत्तर प्रदेश में ही था, लेकिन जब उत्तराखंड को अलग किया गया तो यह उसी हिस्से में चला गया। गढ़वाल की मुख्य भाषा गढ़वाली तथा हिंदी है। आपको बताते चलें कि गढ़वाल मंडल में चमोली के अतिरिक्त और कौन-कौन से जिले आते हैं, जैसे देहरादून, हरिद्वार, रुद्रप्रयाग, उत्तरकाशी आदि ये प्रमुख जिले आते हैं। इसके अलावा और भी हैं जो गढ़वाल मंडल में आते हैं। तो यह घटना, जो घटना कौन सी, चिपको आंदोलन वाली, यह घटना सन 1970 के दशक में शुरू हुई थी, यानी 1970 के शुरुआती दशक की बात है ये। अर्थात सन 1973 में, 1973 में चमोली जिले के रेनी गांव में पहली बार चिपको आंदोलन हुआ था। चलिए अब आपको बताते हैं कि यह विवाद कैसे शुरू हुआ। तो यह विवाद लकड़ी के ठेकेदार और स्थानीय लोगों के बीच प्रारंभ हुआ था, यानी जो लकड़ी काटने वाले ठेकेदार होते हैं और जो गांव के वहां के लोग थे उनके बीच शुरू हुआ।
जब वनों की कटाई के लिए आए लोगों को वृक्ष काटने से रोकने के लिए वहाँ के ग्रामीण लोगों ने, विशेषकर कौन से, महिलाओं और बच्चों ने वृक्ष को घेर लिया था। यानी जब वहाँ के ठेकेदार जो थे वो आए वृक्षों को काटने के लिए, तो गाँव की महिलाओं और बच्चों ने वृक्ष को घेर लिया। मतलब जब ठेकेदार वृक्ष को काटने के लिए पहुँचे तो वहाँ की महिलाएँ फौरन वहाँ पहुँच गईं और अपनी बाहों में भरकर वृक्षों को पकड़ लिया अथवा पेड़ों से चिपक गईं और इस प्रकार से पेड़ों को काटने से रोका और ठेकेदारों को अपना काम बंद करना पड़ा। बंद करके वे वहाँ से चले गए। तो कुल मिलाकर के इस आंदोलन में मुख्य रूप से महिलाओं ने भाग लिया, जो पेड़ों से चिपक गईं और उनकी रक्षा की, इसीलिए इसे चिपको आंदोलन कहा जाता है। चलिए अब जानते हैं कि इस आंदोलन की स्थिति क्या है, इस समय इस आंदोलन की स्थिति क्या चल रही है। तो धीरे-धीरे यह आंदोलन उत्तर प्रदेश के अन्य भागों में फैला। चमोली से निकल करके धीरे-धीरे यह अन्य भागों में उत्तर प्रदेश के फैला और इसी प्रकार से संघर्ष द्वारा लोगों ने वृक्षों को काटने से बचाया। ऐसे ही संघर्ष द्वारा यानी पेड़ों से चिपक चिपक कर लोगों ने वृक्षों को कटने से बचाया। तो अब चिपको आंदोलन ने देशव्यापी रूप धारण कर लिया है और इस आंदोलन के द्वारा वृक्षों को काटने से बचाया जा रहा है। यदि आपसे कोई ये पूछे कि चिपको आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या है, तो आप क्या बताएंगे? इसका मुख्य उद्देश्य आर्थिक स्वावलंबन के लिए वनों का व्यापारिक दोहन बंद करना है, यानी वनों को ना काटा जाए, वनों को कटने से रोकना है। इसका प्रमुख उद्देश्य वृक्षों को ना काटा जाए, यही है। तो यहीं पर एक सूचना और आपको बता दें कि चिपको आंदोलन के कारण सन 1980 में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने एक विधेयक बनाया था। उस समय इंदिरा गांधी सन 1980 में तत्कालीन प्रधानमंत्री थीं, तो उन्होंने एक विधेयक बनाया था। इस विधेयक में हिमालयी क्षेत्रों के वनों को काटने पर पंद्रह सालों का प्रतिबंध लगा दिया गया था। जो हिमालय क्षेत्र में वन थे, पेड़ थे, वृक्ष थे, उनको काटने पर पंद्रह सालों का प्रतिबंध लग गया था। प्राकृतिक संसाधनों के नियंत्रण की इस प्रतियोगिता में पुनः पूर्ति होने वाले इन संसाधनों का संरक्षण अंतर्निहित है। आपको बताते चलें कि उस समय जो ग्रामीण थे, वहाँ की जो महिलाएं थीं, यदि ये कदम उन्होंने ना उठाया होता तो लकड़ी के ठेकेदार ने उस क्षेत्र के सारे वृक्षों को काट कर गिरा गिरा दिया होता और क्षेत्र सदा के लिए वृक्षहीन हो जाता। यानी जो ठेकेदार थे वो सारे वृक्षों को गिरा देते और वहाँ पर वृक्ष ही ना रह जाते। स्थानीय समुदाय वृक्षों के ऊपर चढ़कर कुछ शाखाएं एवं पत्तियां ही काटता है। जो स्थानीय समुदाय हैं वो अपनी ज़रूरत के लिए क्या करते हैं कि वृक्षों की कुछ पत्तियां तोड़ लिया, जैसे पशुओं को खिलाना है या कुछ सूखी मुखी शाखाएं काट ली, तो वो थोड़ा ही काम करते हैं, जिससे समय के साथ उनका पुनः पूर्ण हो जाता है, क्योंकि वो पुनः से उगाते ही निकल आते और वृक्ष फिर से वैसे हो जाता है। लेकिन ये क्या करते, नीचे से सब काट देते, इसलिए पूरे समाप्त हो जाते। इस अनुभव ने लोगों को सिखा दिया है कि वनों के लिए विनाश से केवल वन की उपलब्धता ही प्रभावित नहीं होती, वरन मिट्टी की गुणवत्ता एवं जल स्रोत भी प्रभावित होते हैं। यानी मिट्टी की गुणवत्ता जो होती है वो भी खत्म हो जाती है, जल स्रोत भी प्रभावित हो जाते हैं। स्थानीय लोगों की भागीदारी से निश्चित रूप से वनों के प्रबंधन की दक्षता बढ़ेगी। यानी जब स्थानीय लोग, वहाँ के रहने वाले लोग वन की रक्षा करेंगे, वृक्षों की रक्षा करेंगे, तो निश्चित रूप से वनों के प्रबंधन की दक्षता बढ़ जाएगी। इसलिए सभी को पेड़ लगाने चाहिए, पेड़ों को काटना नहीं चाहिए। चलिए अब चिपको आंदोलन पर आधारित कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उनके आंसर को बता देते हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। पहला है, चिपको आंदोलन किस गांव में शुरू हुआ था? रेनी, रोनी, रोनी, रानी। तो आंसर सही होगा इसमें पहला वाला, चिपको आंदोलन रेनी गांव से शुरू हुआ था। मैंने अभी आपको बताया था कि चिपको आंदोलन हिमालय की पर्वत श्रृंखला में जो गढ़वाल मंडल है, गढ़वाल मंडल के चमोली जिले में रेनी नामक गांव में शुरू हुआ था। फिर अगला प्रश्न है, चिपको आंदोलन आरंभ कहाँ हुआ था? कहाँ पर? हिमाचल, झारखंड, बिहार, उत्तरांचल। तो चिपको आंदोलन उत्तरांचल में आरंभ हुआ था। उत्तरांचल का नाम बदलकर अब उत्तराखंड रख दिया गया है। तो उत्तराखंड होगा तब भी आप बता देंगे, उत्तरांचल होगा तब भी आप बताएंगे। फिर अगला प्रश्न है, चिपको आंदोलन कब आरंभ हुआ था? कब? 1971, 72, 73, 74। तो आंसर सही होगा 1973 में, यानी 70 के दशक में 1973 में आरंभ हुआ था। फिर अगला प्रश्न है, सुंदरलाल बहुगुणा ने किस आंदोलन का आरंभ किया था? चिपको, वृक्ष लगाओ, वन महोत्सव, हरितिमा। तो सुंदरलाल बहुगुणा ने चिपको आंदोलन का आरंभ किया था। यहीं पर बता दें कि सुंदरलाल बहुगुणा को वृक्ष मित्र के नाम से भी जाना जाता है। कभी प्रश्न आ जाए कि निम्नलिखित में से वृक्ष मित्र किसे कहा जाता है, तो सुंदरलाल बहुगुणा को ही वृक्ष मित्र भी कहा जाता है। फिर अगला प्रश्न है, चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? बाघों से, कछुओं से, पौधों से, टमाटरों से। तो चिपको आंदोलन पौधों से संबंधित है, अर्थात इसमें पौधों की रक्षा की जाती है, पेड़ पौधों की रक्षा की जाती है या वृक्षों की रक्षा की जाती है। अगला प्रश्न है, टिम्बर का दूसरा नाम क्या है? टिम्बर कच्चा माल, इमारती लकड़ी, लिटमस, उपरोक्त सभी। तो टिम्बर का दूसरा नाम इमारती लकड़ी है। अगला प्रश्न है, उद्योग वनों को किसका स्रोत मानते हैं? उद्योग वनों को किसका स्रोत मानते हैं? वर्षा, मिट्टी का, कच्चे माल का, ओटू का। तो उद्योग वनों को कच्चे माल का स्रोत माना जाता है। अगला प्रश्न है, धरती पर रहने वाले सभी जीवों की मूल आवश्यकता क्या है? जितने भी जीव धरती पर रहते हैं उनकी मूल आवश्यकता क्या है? कपड़ा, मकान, जल, रोटी। तो धरती पर रहने वाले सभी जीवों की मूल आवश्यकता जल है, वाटर है। आशा है आप सभी लोगों को चिपको आंदोलन और उस पर आधारित सभी प्रश्न अच्छी तरह से समझ में आए होंगे। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन भी, उसकी जानकारी भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।